मन के समान कोई शत्रु नहीं। क्यों? शत्रु किसे कहते हैं? जो हमें दुख दे, टेंशन पैदा करे, अशांति दे, जन्म मृत्यु का बंधन दे, चौरासी लाख में घुमाने का एक कष्ट दे। हम अनादिकाल से दुखी हैं, प्रत्येक क्षण दुखी हैं, एक क्षण को कभी सुख नहीं मिला। और मूर्खता के कारण हम बोलते रहते हैं ऑल राइट। सुख नाम की वस्तु क्या है जानते ही नहीं और जान भी नहीं सकते। अगर अनंत जन्म कोशिश करें कि केवल हम सुख को जान लें वो क्या है, तो नहीं जान सकते। वेद कहता है यो वै भूमा तत्सुखम, जो सदा को दुख समाप्त कर दे, पहली शर्त सदा को। हमने कहा ना, हमको एक क्षण को सुख नहीं मिला। क्यों? अगर हमको सुख मिलता तो फिर आगे कभी दुख न मिलता। हम जिसको सुख मानते हैं वो भ्रम है, धोखा है। क्योंकि सुख होता है भूमा, माने अनंत मात्रा का। और जितने भी सुख हमको मिले या मिलेंगे वो माइक होंगे, माइक। स्वर्ग में भी, और माइक क्षेत्र में सुख है ही नहीं। ये आनंद का विरोधी है, सुख का विरोधी है। माया भगवान का विरोधी है, सुख भगवान है। आनंदो ब्रह्म वेद कहता है, रसो वै सह वेद कहता है। अगर भगवान मिले तब सुख मिले, बस गधे की अकल से समझो। आपको सुख मिला, हाँ, इसका मतलब भगवान मिल गए, नहीं नहीं नहीं, तो फिर सुख कैसे मिला? आप धोखे में हैं। किसी पदार्थ में जो सुख है, माँ बाप बेटा स्त्री पति, ये मटेरियल जगत के सामान, इससे बड़ा सुख तो फ्री फंड का मिलता है आप लोगों को गहरी नींद में, जब आप सपना भी नहीं देखते, उस समय का सुख इतना बड़ा है कि जितना संसार पूरा मिल जाए एक को तो भी नहीं मिल सकता। जितना संसार मिलेगा आपको, उतनी अशांति मिलेगी साथ साथ। आपका एक कमरा है, बस, आपके दस कमरे हैं, आप दसों कमरों के लिए फर्नीचर चाहिए, हर एक में कहीं गड़बड़ी ना हो। एक कमरे की फ्यूज हो गया, दस गाड़ी है, आज एक का एक्सीडेंट हो गया, आज एक चोरी चली गई, उतनी अशांति होगी आपको। घर में आपके एक बच्चा है, कम अशांति है। उसी को खुश करना है, उसी का पालन करना है, उसी को पढ़ाना है, उसी की रुचि के अनुसार चलना है। चार बच्चे हैं, अब एक माँ चार बच्चे की इच्छा कैसे पूरी करेगी? एक कहता है हम तो आलू खाएंगे, एक कहता है हम टमाटर खाएंगे, एक कहता है हमको आलू से उल्टी हो जाएगी। इतनी महंगी तरकारियां, एक माँ गरीब ये चार बच्चों की इच्छा कैसे पूरी करे? और न पूरी करे तो वो लड़ेंगे, और लड़ेंगे तो टेंशन होगा, तो माँ कहेगी हे भगवान। ये संसार दुख का घर है। भगवान के यहां सब आनंद आनंद है। यहां तक कि उनका वियोग में भी आनंद, संयोग में भी आनंद। तो हमको जो सुख नहीं मिला अब तक क्यों? उसका कारण है मन। क्यों? इसलिए कि मन ने सही जगह सुख ढूंढा नहीं, माना नहीं। इतना बड़ा वर्कर है मन कि संसार में कोई नहीं हो सकता। प्रतिक्षण कर्म करता है मन, और एक ही कर्म करता है। कौन से एम से? आनंद के लिए। हमको, आत्मा को आनंद कैसे मिले, क्या करें, क्या देखें, क्या सुने, क्या सूंघे, क्या खाएं, क्या स्पर्श करें, क्या पाले कि आनंद मिल जाए, दुख चला जाए, अशांति चली जाए सदा को। लेकिन उसकी रिसर्च, उसकी खोज गलत एरिया में है।
पानी मथ रहा है मक्खन के लिए, बालू को पेर रहा है तेल के लिए। असंभव बातें। जहां आनंद का लेश नहीं है वहां आनंद ढूंढ रहा है। भिखारियों से भीख मांग रहा है, अंधों से कह रहा है मुझे गोलोक धाम पहुंचा दो। और अंधे भी कई प्रकार के होते हैं। एक सीधा साधा होता है, वो कह देता है मैं अंधा हूं, मैं कहां पहुंचा सकता हूं। और अधिकांश तो ऐसे अंधे हैं, आजा मैं पहुंचा दूं। अब मैं तो देख नहीं रहा हूं कि ये अंधा है कि आंख वाला है, विश्वास कर रही है। कोई आपको ऐसा नहीं मिलेगा, कोई मां, कोई बाप, कोई भाई, कोई बीबी जो साफ साफ कह दे कि मैं तो तुमसे चाहता हूं आनंद, दिन भर सोचता रहता हूं कैसे आनंद मिल जाए इससे। हम तो आपको सुख देना चाहते हैं। सब यही एक्टिंग करते हैं एक दूसरे से, सब धोखा दे रहे हैं एक दूसरे को। और ऐसा धोखा कि अगर वो कह भी दे अच्छा मैं आनंद दूंगा, क्या चाहते हो, अपनी सारी प्रॉपर्टी हमको लिख दो, लो लिख दिया, वो मिल गई, आनंद मिला? अरे नहीं, मुसीबत खड़ी हो गई। एक मुसीबत नहीं, पचास मुसीबत सब भोग रहे हैं हम लोग। लेकिन फिर भी मन ने निश्चय नहीं किया कि यहां आनंद नहीं है, नहीं है, नहीं है, इसलिए अबाउट टर्न हो जाए। अबाउट टर्न होने में एक ही बचा बस, भगवान, तीसरी कोई चीज नहीं है मेरे सिवा, एक ये एक वो।
लेकिन निश्चय ही नहीं कर पा रहा है मन कि यहाँ आनंद नहीं है। उसी के अंदर ढूंढता है, हमारा बाप खराब है, हमारी माँ खराब है, हमारी बीवी खराब मिली, हमारा पति खराब है, ये दोस्त खराब निकला। अरे नर्मदा के कंकर सब शंकर, सब आनंद चाहते हैं, कोई अपराधी नहीं है। आपको ठग रहा है, हाँ, अरे तो आप भी तो ठग रहे हैं उसको, हाँ हाँ ये तो ठीक है, तो फिर बराबर हो गए। आप उसको बेवकूफ बना रहे हैं, वो आपको बना रहा है, फिर आप इतराज क्यों करते हैं? हमसे झूठ बोला और आप झूठ बोलते हैं लोगों से, सो हाँ बोलते तो हैं, फिर आप क्यों बुरा मान रहे हैं? हम दूसरे से जो आशा करते हैं वो हम भी तो करें। दूसरे से आशा करते हैं वो हमारी सेवा करे और हम दूसरे की सेवा करें, ये नहीं चाहते। क्यों? एक को कार की ठोकर लग गई, गिर गया, तड़प रहा है रोड पर, आप भी जा रहे हैं कार लेके, रोक दीजिए उसको, उठा लीजिए, अस्पताल पहुंचा दीजिए। अरे कौन झगड़े में पड़े, चलो जी। और अगर आपको ठोकर लग जाए, आप पड़ जाए ऐसे, और कार वाला निकल जाए, तो साले चले जा रहे हैं, हमको जरा सा अस्पताल नहीं पहुंचाते। <laughs> क्या विचित्र नाटक है। तो इस मन ने हमको बर्बाद किया अनादिकाल से अब तक। संसार में ही आनंद ढूंढ ढूंढ के, और इसी के ऊपर हम निर्भर हैं, क्योंकि हमारे पास और कोई बरकर है ही नहीं। भगवान ने एक बरकर दिया है, मन एव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। प्रत्येक कर्म का कर्ता मन है, एक नौकर।
अगर कभी वेद शास्त्र के वाक्य पर विश्वास कर लेंगे अथवा कोई वास्तविक महापुरुष मिल जाए और उसके वाक्य पर, आदेश पर, सिद्धांत पर विश्वास कर लेंगे, अगर कभी किसी जन्म में मन में ऐसी बुद्धि पक्की आ जाएगी और हम भगवान में आनंद मान लेंगे, मान लेंगे, जान लेंगे से काम नहीं चलेगा। जाना तो अनंत जन्म में संतों के द्वारा, शास्त्रों के द्वारा। मरने पर हम बोलते हैं राम नाम सत्य है, बाकी सब असत्य है। <laughs> मानते नहीं। जानते हैं सबके हृदय में भगवान है, मानते नहीं, उसको दुख देते हैं। ऐसा वाक्य बोले कि बीबी को दुख मिले, बेटे को दुख मिले, पड़ोसी को दुख मिले। क्या करें, क्या कैसा व्यवहार करें कि इसको दुख मिले। अरे उसमें भगवान है, है? हाँ है तो सुना तो है। अरे अगर ये फीलिंग, ये रियलाइजेशन सदा रहे, सब में भगवान है, तो किसी को दुख क्यों देने की सोचो। तो मन ही सबसे बड़ा शत्रु है और कोई शत्रु नहीं होता। और जिनने भगवान में मन लगा दिया उनका कोई शत्रु नहीं होता। एक गाली दे रहा है एक संत को, तो सुन रहा है, हंस रहा है। महात्मा बुद्ध को दिन भर गाली दिया एक, पूरे दिन। महात्मा बुद्ध ने कहा अपने शिष्य से, बेचारा थक गया होगा, इसे कुछ खिला पिला दो। तो उसने कहा ये कैसा बाबा है, दिन भर मैंने गाली दी, हमें खिला पिला दे कह रहा।
तो उसने कहा बेटा इधर आओ, तुमको गाली देने में सुख मिल रहा है ना, इसलिए मैंने कहा, हमारे शास्त्र में कहा है दूसरे को सुख देना चाहिए। अरे तो तुमको दुख नहीं मिल रहा है? अरे देखो, अगर तुमको कोई चीज नहीं चाहिए, तुम पंडित जी हो, शराब नहीं पीते, मांस नहीं खाते, और कोई तुमको दे तो तुम क्या कहोगे? हम नहीं लेते, ले जाओ ले जाओ, तुम्हारी गाली हमारे काम की नहीं है, हम काहे को लें उसको, अंदर क्यों ले जाएं? तो आई हमारे कान तक, फिर लौट गई। तो अगर कोई चीज कोई किसी को दान करे और वो न ले तो वो चीज कहाँ रहेगी? देने वाले के पास। तुम दिन भर क्रोध करते रहे, तुम्हारा नुकसान होता रहा, हमारा तो कोई नुकसान हुआ नहीं, हमने लिए ही नहीं उसको। वो चरणों में पड़ गया, हाँ ये महात्मा है। और तो किसी को एक गाली देते तो वो हमारी हड्डी पसली एक कर देता बाबा। तो सब में भगवान है, हाँ जाना, लेकिन माना नहीं। हमारे अंदर है, लेकिन हमने ये भी नहीं माना। नहीं तो हम प्राइवेट 420 जो सोचा करते हैं वो बंद कर देते हैं। हम जो सोच रहे हैं, अरे भगवान के ही खिलाफ सोच, गुरु जी के सामने बैठ के उन्हीं के खिलाफ सोचते हैं। सबके सामने हमारा अपमान किया, गाली दिया, हमको हमको ऐसा कहा वैसा कहा, अकेले में कुछ भी कह देते। <laughs> अगर ये फीलिंग मनुष्य में सब में बिठा दी जाए, अंदर वो बैठे नोट कर रहे हैं, तो न किसी गवर्नमेंट की जरूरत, न किसी पुलिस की जरूरत, आप शांतिमय हो जाए। तो मन जब कभी मान लेगा भगवान में आनंद है, वो फिर दुख समाप्त, बात खत्म, आनंदमय हो जाएगा। यही मन जो शत्रु है, इसको अगर समझा दो बार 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 समझाना पड़ेगा। ये ऐसा वैसा मूर्ख नहीं है, कालिदास से भी आगे है। इसको बार बार समझाना पड़ेगा, भूल जाता है ये। अपने खिलाफ बात जब समझाओ तो। अरे किसी से कहो आप झूठ बोलना बंद कर दीजिए, हमसे कहता है झूठ बोलना बंद कर दीजिए। अरे झूठ कोई नहीं, कौन नहीं बोलता? और झूठ न बोले तो दुनिया में कोई जिंदा नहीं रहेगा। हाँ, और लेक्चर दे रहा है ऊपर से। अगर किसी बच्चे से कहो यहाँ देखो लिखा है पेशाब करना मना है, वही करेगा। यहाँ पार्किंग मनी मना है, गाड़ी खड़ी है वहां पर। तो जब कभी ऐसा सौभाग्य हो जाएगा किसी के मन में, तो भगवान में लगा देगा, तो फिर उसका वही मन जो उसको हम शत्रु मान रहे थे, उसके समान कोई मित्र नहीं है। इसी ने हमको भगवान के पास पहुंचा दिया। देखो तो ये तो हमारी विरोधी पार्टी का था, माया का पुत्र था, लेकिन इसने हमारी मान ली, हमारे गुरु की आज्ञा मान ली, वेदों की आज्ञा मान ली और भगवान की ओर चला गया, तो हमको भगवान के पास पहुंचा दिया। सदा को दुख निवृत्ति, सदा को आनंद प्राप्ति। इसलिए इससे बड़ा कोई मित्र नहीं हो सकता। वही संत बोलेगा। Thank you.